हेलो फ्रेंड, मैं anand raj आप सबके भी देखिए जो आपका नई नियमावली जो 2022 में बना, जिसमें 60 और 40 का जो merit list का प्रावधान है कि 60 आपका 60 परसेंट आपका सीटेट का या बीटेट जो भी है उसका मेरिट में योगदान होगा और 40 परसेंट आपका एकेडमिक का, दोनों मिलाकर फिर आपका मेरिट बनेगा। तो देखिए वो नियमावली अब कैबिनेट में पास होने वाला, मतलब जाने वाला है, फिर वहाँ से पास होगा, तब उसके बाद आपका सातवां चरण का बहाली आएगा। लेकिन प्रोसेस अब देखिए कितना दिन तक चलता है, लेकिन इसको एक चीज़ समझाते हैं। लिखा हुआ है कि शिक्षक नियोजन नियोजन नियमावली में बड़े बदलाव की तैयारी, जल्द कैबिनेट में जाएगा प्रस्ताव, सातवें चरण की शिक्षा बहाली में होगी लागू। यानी सातवां चरण का जो शिक्षा बहाली होगा उसमें लागू। यानी कुछ पहले तो साठ चालीस वाला सिस्टम है, फिर जो पहले आप छठा चरण में देखे होंगे बहाली की आपको पंचायत पंचायत चुनाव में, पंचायत चुनाव बोले सॉरी, पंचायत में जाकर अप्लाई करना पड़ता था, वहाँ पर आपको मुखिया वगैरह का योगदान रहता था, जिसमें उससे कोई मतलब नहीं, उससे ज़्यादा धांधली भी बहुत ज़्यादा होता था, भ्रष्टाचार बहुत था। लेकिन इस बार सुनना है कि आपका जो केंद्रीकृत यानी ऑनलाइन सब प्रोसेस होगा, जैसे आपका बीपीएससी एग्जाम लेती है, समझे, वैसे ही आपका merit list बनेगा, वही एक संस्था को सौंप दिया जाएगा, वही संस्था आपका काउंसलिंग से लेकर आपका merit list वगैरह सब चीज़ बनाएगी, समझे। तो वही लिखा हुआ है कि आवेदन मांगा जाएगा ऑनलाइन, पंचायतों की भूमिका होगी सीमित, उसका भूमिका सीमित कर दिया जाएगा, कम कर दिया जाएगा, समझे। लिखा है कि राज्य सरकार शिक्षक नियोजन नियमावली 2020 में बड़ा बदलाव करने जा रही है। इसके तहत शिक्षकों के नियोजन की प्रक्रिया और नियोजन इकाई को केंद्रीकृत केंद्रीकृत किया जाएगा। पंचायती राज संस्थाओं संस्थाओं को इसमें या तो अलग किया जाएगा या उसकी भूमिका सीमित कर दी जाएगी। संशोधित नियमावली को जल्द ही कैबिनेट में पेश किए जाने की तैयारी है। शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया में बदलाव का संकेत गुरुवार को शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने झंझारपुर में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी दी है। नई प्रक्रिया को सातवें चरण के शिक्षक नियोजन से ही लागू किया जाएगा। सूत्रों के मुताबिक केंद्रीकृत नियोजन सिस्टम के जरिए सभी अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन करने होंगे। वरीयता क्रम में वे विभिन्न नियोजन इकाई के लिए आवेदन कर सकते हैं। अब देखिए शिक्षकों के तीन लाख अड़तीस हज़ार पद है, तीन लाख से ऊपर पद खाली है, यानी बिहार में मतलब ऑल स्टेट का बात कीजिएगा तो बिहार में सबसे ज़्यादा टीचर का पद खाली है, समझे। पहले प्लस टू का होगा नियोजन, उसके बाद प्राथमिक स्कूलों की होगी बहाली। अब केंद्रीकृत होगी पूरी प्रक्रिया में क्या लिखा है कि अभ्यर्थियों से आवेदन लेने, उसका इंटरव्यू या परीक्षा, इंटरव्यू तो होगा नहीं, परीक्षा, काउंसलिंग और merit list जारी करने तक की प्रक्रिया को केंद्रीकृत किया जाएगा। यह जिम्मेदारी बिहार लोक सेवा आयोग या बिहार राज्य कर्मचारी आयोग को दी जा सकती है। पिछले दिनों शिक्षा विभाग के साथ बैठक में कई शिक्षक संगठनों ने शिक्षक नियोजन को पारदर्शी बनाने के लिए पंचायती राज संस्थाओं को इससे मुक्त करने का सुझाव दिया था। नहीं, सही बात है, बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार होता था, समझे। दो विकल्प हो रहा है विचार। एक तो हो रहा है कि नियोजन के लिए बीपीएससी जैसी किसी संस्था को जिम्मा दिया जाए जो आवेदन लेने से लेकर काउंसलिंग और merit list तक की प्रक्रिया पूरी करे, या तो नियोजन इकाई को ऑनलाइन आवेदन भेज भेज दिया जाए और काउंसलिंग को छोड़ बाकी सभी प्रक्रिया शिक्षा विभाग द्वारा अधिकृत परीक्षा लेने वाली कोई संस्था करे। अब देखिए आपके जो शिक्षा मंत्री है प्रोफेसर चंद्रशेखर वो क्या बोल रहे हैं कि नियोजन को पंचायती सिस्टम से बाहर निकाला जाएगा। शिक्षा मंत्री लिखा है कि शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि शिक्षक नियोजन नीति में बदलाव करने की जरूरत है। पूर्व में नियोजन इकाइयों ने शिक्षा व्यवस्था को कमजोर किया है, इसमें परिवर्तन लाने के लिए सरकार काम कर रही है। पंचायती सिस्टम से बाहर निकाले निकाल नियोजन की एक केंद्रीय व्यवस्था बनाई जा रही है। इसी के तहत सातवें चरण के शिक्षक नियोजन होगा। शिक्षा के आधारभूत संरचना के लिए ढाई सौ करोड़ की योजना को स्वीकृति दी गई है। सूबे की बजट में शिक्षा पर पच्चीस परसेंट खर्च करने की घोषणा की गई, जिसमें पूर्व एक मतलब इक्कीस परसेंट मतलब चार परसेंट बढ़ाया गया। अब देखिए एक चीज़ बताते हैं कि सातवां चरण में केंद्रीकृत हो जाएगा तो जितना भी फर्जी टीचर वगैरह है वो लोग पहले ही छटा जाएंगे, क्योंकि वहाँ स्कैन होगा डॉक्यूमेंट जो भी है, समझे, फिर आपका वेरीफाई होगा। क्योंकि देखिए पंचायत में क्या होता था, वहाँ के सब मैनेज कर लेते थे, लेकिन वहाँ पर आपको फिर काउंसलिंग होगा पटना वगैरह जहाँ भी होगा, बीपीएससी जहाँ भी मतलब करेगी, तो उसमें तो आप गलत डॉक्यूमेंट लेके भी नहीं जा सकते हैं, समझे, ये सब चीज़ है। और इस बार थोड़ा क्योंकि बिहार से बाहर वाले आएंगे नहीं, क्योंकि बिहार के ही अस्थायी निवासी ही बिहार में अब टीचर बन सकते हैं, समझे। तो ये सब नियम लग गया जिससे आपको जो लोग बीएड किए हैं, डीएलएड किए हैं, समझे, वो लोग को समझिए कि सीटेट वगैरह निकाले, उनका जॉब पक्का है, हो जाएगा। लड़की लोग तो सेफ जोन में है, समझे, और लड़का लोग भी जिनका सीटेट में अच्छा नंबर है, समझे, सौ से ऊपर नंबर है, उनका तो आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। और जो लोग इस बार सीटेट निकालेंगे तो कोशिश कीजिए कि अच्छा से अच्छा नंबर गेन करें, समझे। Thank you.